Hello everyone, welcome to Unacademy, this is Anirudh Walia. तो अपन concentration terms का जो अपना कोर्स चल रहा है, आज अपन उसको आगे बढ़ाएंगे। ग्रुप ए का अपन सारा प्रॉपर्टी, सारा concentration terms पढ़ चुके हैं। आज अपन बात करेंगे ग्रुप बी की। चलो तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट मी। आप मुझे इस लिंक के थ्रू Unacademy फॉलो कर सकते हैं। डाउट्स पूछते रहना है, कोई शर्माना नहीं। रेटिंग्स जरूर करनी है। जैसा भी ये लेसन्स लगे मैं आपके लिए बना रहा हूँ, जैसा भी आपको लगे फील फ्री, जैसा भी शेयरिंग करें, रिव्यू दें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा लगे अच्छा लगे अच्छा बताएं, बुरा लगे बुरा बताएं, नो प्रॉब्लम। चलो तो आज अपन बात करते हैं, सॉल्यूशन कुछ नहीं, यहाँ ग्रुप बी की प्रॉपर्टी concentration terms के बारे में बात करते हैं। ग्रुप ए अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, चारों कंसंट्रेशन अपन देख चुके हैं, ठीक है। आज अपन ग्रुप बी स्टार्ट करते हैं। पहली है ग्रुप बी में कौन था, आपको पहला लेसन मैंने आपको बताया था, क्लासीफाई किया था ग्रुप ए और ग्रुप बी में। ग्रुप बी में जो होगा वो टेम्परेचर इंडिपेंडेंट सारी प्रॉपर्टीज होंगी, ठीक है, मास डिपेंडेंट बोल सकते हैं आप, खाली मास पे रिप्रेजेंट, मास पे डिपेंड करेंगी। सबसे पहले ये percentage by weight, W by W से इसका रिप्रेजेंटेशन होता है। वो क्या होता है, weight of solute to the weight of solution, कि वेट ऑफ सॉल्यूट, कितना सॉल्यूट प्रेजेंट है इतने वेट ऑफ सॉल्यूशन में, ठीक है। तो ये just percentage weight by weight होता है। क्लियर ये वाली बात। जैसे परसेंटेज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम था कि कितना वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट है in the volume of solution, इसी तरह वेट बाय वेट होता है। देखो वेट बाय वेट है तो ऊपर भी वेट आएगा सॉल्यूट का, नीचे भी सॉल्यूशन का वेट ही आएगा, ठीक है। वहां वॉल्यूम बाय वॉल्यूम था, एक वेट बाय वॉल्यूम बताया था मैंने ग्रुप ए की प्रॉपर्टी concentration terms में। यहाँ पर ग्रुप बी की बात कर रहे हैं तो उसमें सारी टेम्परेचर इंडिपेंडेंट टर्म्स चलेंगी अपने पास, वॉल्यूम का कोई जिक्र नहीं आएगा। पहली प्रॉब्लम देखते हैं, what would be the concentration in percentage weight by weight of solution obtained by mixing 10 gram of caustic soda. Caustic soda का आप फॉर्मूला याद रखेंगे, NaOH होता है, इन 100 ग्राम ऑफ वाटर, ठीक है। अपन से कंसंट्रेशन पूछी है वेट बाय वेट में, तो देखो सॉल्यूशन किस किस से मिलकर बना होगा, पहले लेसन में बात की थी, सॉल्यूट होगा, सॉल्यूट होगा और सॉल्वेंट होगा। सॉल्यूट कितना है अपने पास, 10 ग्राम है कास्टिक सोडा। सॉल्वेंट कितना है, 100 ग्राम, ये भी बात कर रखी है। तो सॉल्यूशन, नेट सॉल्यूशन कितना हो गया अपने पास, 110 ग्राम, 10 ग्राम सॉल्यूट और 100 ग्राम सॉल्वेंट, तो टोटल हो गया 110 ग्राम। अब परसेंटेज वेट बाय वेट क्या होता है, अभी जस्ट आपको बताया, weight of solute to the weight of solution. तो अपने पास वेट ऑफ सॉल्यूट कितना है, 10 ग्राम, और वेट ऑफ सॉल्यूशन अभी निकाला अपन ने 110 ग्राम, तो 10 बाई 110 इंटू 100, ये 100 किस लिए, परसेंटेज के लिए, तो 1 बाई 11 परसेंट अप्रोक्स बोलते हैं 9.09%। ऑप्शन जैसा हो 1 बाई 11 की फॉर्म में हो, 2 बाई 11, 3 बाई 11, तो आप 1 बाई 11 पे टिक करेंगे। और सॉल्व कर रखा हो कि 9.09, 8.53, 10.73, तो आप टिक करेंगे 9.09 पे। जैसा ऑप्शन में गिवन होगा अपन वैसा कर लेंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये प्रॉब्लम सबको क्लियर।
अपन से परसेंटेज वेट बाय वेट पूछा था, दोनों का वेट दे रखा था, सॉल्यूट का भी और सॉल्वेंट का। सॉल्यूट और सॉल्वेंट के वेट से हमने सॉल्यूशन का वेट निकाला, उसके बाद इस फॉर्मूले में डाल दिया। क्लियर? नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ बढ़ते हैं। देखो अगली प्रॉब्लम है कि five moles of glucose are dissolved in the two litre of water if the density of the resulting solution is 1.5 gram per millilitre, then calculate its percentage weight by volume, weight by weight, molarity. तीनों चीज अपन को कैलकुलेट करनी पड़ेंगी, ठीक है। पाँच मोल ग्लूकोज के दे रखे हैं, दो लीटर ऑफ वाटर में डेंसिटी भी दे रखी है। देखो डेंसिटी दे दी मतलब देखो यहाँ से ये वेट बाय वेट वाली टर्म है, ये वेट बाय वॉल्यूम, दोनों को रिलेट करने के लिए डेंसिटी का काम आएगा। पहले इस बारे में अपन काफ़ी बार बात कर चुके हैं। चलो तो स्टार्ट करते हैं, क्या करना है इसमें। देखो ग्लूकोज की बात हो रही है, राइटिंग में किसी को कोई दिक्कत आए तो सॉरी, थोड़ा सा छोटा ही लिखता हूँ मैं, ठीक है। ग्लूकोज है, फॉर्मूला होता है C six H twelve O six. मैं इसलिए हर चीज़ डिक्टेट कर रहा हूँ ताकि आपको कोई भी चीज़ में दिक्कत ना आए। C six H twelve O six होता है, मॉलिकुलर वेट होता है वन एट्टी। अब देखो नंबर ऑफ मोल्स मैं निकाल लूंगा, नंबर ऑफ मोल्स तो क्वेश्चन में गिवन है मेरे को five. Weight by molar mass, molar mass मेरे को पता है ग्लूकोज का होता है वन एट्टी, ये मोलर मास लिख रखा है। तो वेट ऑफ ग्लूकोज कितना आ गया फाइव इंटू, देखो वेट ऑफ ग्लूकोज कितना आ गया फाइव इंटू वन एट्टी, ये हो गया मेरे पास वेट ऑफ ग्लूकोज। अब देखो परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम क्या होता है, पहला part percentage weight by volume पूछा है, क्या करूंगा, वेट ऑफ ग्लूकोज मैंने अभी निकाला है five by one eighty divided by volume of solution, क्योंकि डब्ल्यू बाई वी है, वी क्या है वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, वो टू लीटर दे रखा है मतलब टू थाउजेंड मिलीलीटर, परसेंटेज है तो इंटू हंड्रेड, तो यहाँ से forty five percentage weight by volume आ गया। बहुत आसान। अब देखो यहाँ आपने एक चीज़ देखी होगी, वाटर की चीज़, वाटर के बारे में जिक्र है, तो यहाँ पर ने कंडीशन ली है कि volume of solution solvent equal to volume of solution, ठीक है, यहाँ पे ये बात अपन याद रखेंगे। अब देखो अगला पार्ट क्या है, परसेंटेज वेट बाय वेट। अब देखो अगेन वेट बाय वेट का मतलब क्या है, ऊपर भी weight, weight of solute divided by weight of solution, clear. तो अपन वही करेंगे, वेट ऑफ सॉल्यूट तो हमें पता ही है कितना है, five into one eighty divide by weight of solution हमें निकालना है। अब वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन तो मेरे को पता है, वेट कैसे निकालूंगा, भूल गए क्या, बहुत आसान सी बात है, डेंसिटी फैक्टर से मल्टीप्लाई करके, क्योंकि डेंसिटी होता है मास बाय वॉल्यूम, तो कुछ नहीं करना, density into weight of glucose वो अपन को मिल जाएगा, sorry volume of glucose, volume of solution तो हमें मिल जाएगा मास ऑफ सॉल्यूशन, क्योंकि डेंसिटी होता है मास बाय वॉल्यूम, तो one point five into two thousand ये अपने पास हो गया वेट ऑफ सॉल्यूशन। तो इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे तो thirty percent weight by weight आता है, क्लियर। अब देखो यहाँ पे एक मैं छोटी सी चीज़ और आपको बताना चाहूँगा, परसेंटेज वेट बाय वेट अपन ने निकाल लिया, अभी निकाला ना फोर्टी फाइव, डायरेक्ट ट्रिक बता रहा हूँ आपको। तो आप क्या करना ना, डेंसिटी हमें पता है और परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू पूछा है, तो कुछ नहीं करना, percentage weight by volume equal to percentage W by W into density. ये वाली चीज़ मेरे को निकालनी है, ये मैंने निकाल ली, अभी निकाली जस्ट फोर्टी फाइव, डेंसिटी मेरे को क्वेश्चन में गिवन है, तो forty five percent divided by one point five direct करोगे ना तो डायरेक्ट आपके पास थर्टी परसेंट आ जाएगा। डायरेक्ट ट्रिक है यहाँ पे दोनों को रिलेट करने के लिए, ठीक है, डी डेंसिटी है।
अब देखो थर्ड में थर्ड क्वेश्चन की बात करूँ, Molarity. Molarity कितना, कितना क्या होता है? Number of moles of solute present in the volume of solution. तो मोल्स कितने गिवन है? 5, वॉल्यूम कितना है? 2, तो फाइव बाई टू कितना हो गया? 2.5। तो 2.5 is the molarity of that solution. Clear? तीनों पार्ट अपन ने बहुत आसानी से सॉल्व कर लिए। किसी को कोई भी दिक्कत आए तो कमेंट कर देना वीडियो के नीचे, मैं आपकी हेल्प करूंगा। और मुझे ऊपर मुझे लग रहा है कि आपको अब अच्छी तरह से समझ आ गया होगा, चीज़ें आपके लिए क्लियर हो रही होंगी। क्यों ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ भैया? ये प्रॉब्लम देखो, फिर भी आपको कोई डाउट आ रहा है तो एक बार वापस मैं डिक्टेट कर देता हूँ। परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम अपन ने कैसे निकाला? पहले वेट ऑफ ग्लूकोज निकाल लिया, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन दोनों को डिवाइड कर दिया तो अपने पास क्या आ गया? Percentage weight by weight. अब परसेंटेज वेट बाय वेट आ गया तो percentage sorry weight by volume आ गया। अब percentage weight by volume, weight by weight कैसे निकालेंगे? डेंसिटी से डिवाइड कर देंगे इसको। तो ये अपन ने निकाल लिया, 45 है डिवाइड बाय डेंसिटी, हमारे पास परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू आ जाएगा। क्लियर ये वाली बात? और Molarity क्या होता है? Number of moles to the volume of solution. Number of moles 5 थे, डिवाइड बाय 2, फाइव बाई टू कितना हो गया? 2.5 Molarity. क्लियर? तो इस लेसन में अपन ने पहली concentration टर्म पढ़ी है ग्रुप बी की। नेक्स्ट लेसन में अपन दूसरी concentration term पढ़ रहे होंगे। ठीक है, तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेसन में। तब तक keep studying and best of luck for your bright future.